नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Current Affairs Revision Series में। आज से हम लोग फरवरी की स्टार्टिंग कर रहे हैं। ये फरवरी का पहला वीडियो है जिसमें हम लोग फरवरी के Current Affairs का पूरा रिवीजन करेंगे। और इस सीरीज की विशेषता ये है कि इसमें Current Affairs को हम जीएस यानी जनरल स्टडीज़ या जीके के साथ लिंक करके पढ़ते हैं, उनके बारे में संपूर्ण तथ्य को पढ़ते हैं। EXAM में किसी भी तरह से क्वेश्चन बन जाए तो आप उसको हल करने में सक्षम होंगे। और इस Revision Series में कुछ भी नहीं छोड़ा जा रहा है, डे बाय डे का Current Affairs आपको पूरे विस्तार से पढ़ाया जा रहा है, इसलिए इसको रेगुलर फॉलो करिए। और जब तक आपका EXAM आएगा ये पूरी की पूरी सीरीज़ से आप जो है साल भर का Current Affairs रिवीजन कर पाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है Lower Mains का EXAM देने जा रहे हैं 2019 वाला, तो आप हमारे टेस्ट सीरीज प्रोग्राम या वीडियो Crash Course से जुड़ सकते हैं। इसमें कुल 11 फुल टेस्ट आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, 5 Current Affairs के टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। साथ ही में जो भी टेस्ट आपको मिलेंगे उसका जो है संपूर्ण व्याख्यात्मक हल सहित आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। ऐप पर आपको टेस्ट देने की सुविधा होगी, कितनी भी बार आप जो है किसी भी टेस्ट को रिपीट करके दे सकेंगे। किस तरह की ये सॉल्व पीडीएफ होगी इसको देखने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में जो लिंक दिया हुआ वहाँ से फ्री पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए और हमारे ऐप DECODEEXAM पर जाकर जो है एक बार टेस्ट को दे लीजिए। उसके बाद अगर आप संतुष्ट हैं तो आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका तरीका ये है कि आपको Lower Mains लिख के whatsapp के माध्यम से 9506742546 पर भेजना होगा। उसके अलावा हमारा वीडियो Crash Course भी है जिसमें सामान्य हिंदी के वीडियो लेक्चर्स कंप्लीट पैकेज के रूप में और उसके साथ पीडीएफ के नोट्स, मैथ वीडियो लेक्चर्स और रीजनिंग के वीडियो लेक्चर्स, इन तीनों को आप एक साथ भी ले सकते हैं और अलग-अलग भी ले सकते हैं। कोई बाउंडेशन नहीं कि आप एक पैकेज में ही लें। तो इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए Lower Mains लिख के आप इसी नंबर पर भेज दीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और अगर आपने DECODEEXAM का ऐप डाउनलोड कर रखा है तो DECODEEXAM का ऐप में वीडियो सेक्शन में आप जाइए, सभी के एक एक वीडियो वहाँ पर ओपन है, फ्री है सभी के लिए। आप जो है एक बार डेमो ले सकते हैं कि किस तरह के टीचर्स हैं और क्या स्तर है उनका पढ़ाने का। अगर आप संतुष्ट हो तो आप ज़रूर जो है इस वीडियो लेक्चर Crash Course में पार्ट ले सकते हैं, क्योंकि आपने बहुत ही मेहनत से जो है प्री का EXAM क्लियर किया है, इसलिए मेंस में कोई कोर कसर ना रह जाए, पूरी तैयारी हो, इसलिए इसी के अनुसार जो है ये टेस्ट सीरीज और वीडियो लेक्चर प्रोग्राम दोनों डिज़ाइन किए गए हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का मेन कंटेंट। आईबीएम कंपनी के मुख्य सीईओ बनाए गए हैं, तो ये कौन है? भारतीय मूल के हैं, इसी कारण ये चर्चा में। भारतीय मूल के अरविंद कृष्णा को आईबीएम का मुख्य कार्यकारी अधिकारी चुना गया है और वे जो है गिनी रोमेती का स्थान ले रहे हैं। वर्तमान में अरविंद कृष्णा आईबीएम के क्लाउड कारोबार के प्रमुख हैं।
आईबीएम का फुल फॉर्म कभी कभी पूछा गया है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, एक बहुराष्ट्रीय अमेरिकी आईटी कंपनी है। इसकी स्थापना 16 जून 1911 को की गई थी और पहले इसका नाम क्या था? कंप्यूटिंग टैबुलेटिंग रिकॉर्डिंग कंपनी। ये जो है बहुत ही रेयर फैक्ट है। और बाद में 1924 में इसका नाम बदलकर आईबीएम कर दिया गया था। इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क के अरमोक नामक जगह पर है। अगला अपडेट देखते हैं, ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने किया हथकरघा और हस्तशिल्प विकास कॉरपोरेशन के साथ समझौता। तो ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने गुजरात के हथकरघा और हस्तशिल्प विकास कॉरपोरेशन के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इसके अंतर्गत स्थानीय हस्तशिल्प को बढ़ावा दिया जाएगा और यह फ्लिपकार्ट की समर्थ पहल का हिस्सा है। ये भी पूछा जा सकता है। ये समर्थ एक इनो-, इनोवेटिव स्टेप है जिसके अंतर्गत ये कार्य किया जा रहा है। समर्थ पहल के द्वारा शिल्परों, बुनकरों, हस्तशिल्पियों से संबंधित सामान बनाने वाले लोगों को इंटरनेट पे अपना सामान बेचने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। अगला अपडेट, असम के प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन National Democratic Front of Bodoland, जिसको हम एनडीएफबी शॉर्ट में कहते हैं, इनके उग्रवादियों ने आत्मसमर्पण कर दिया था। असम के प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन National Democratic Front of Bodoland के 1615 उग्रवादियों ने आत्मसमर्पण कर दिया है। 27 जनवरी 2020 को भारत ने एक ऐतिहासिक बोडे, बोडो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये शांति समझौता National Democratic Front of Bodoland के समूह के साथ हस्ताक्षरित हुआ है। इस समझौते के अनुसार बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट में स्थानीय लोगों के लिए विशेष अधिकार होंगे। इस क्षेत्र में बाहरी लोग को काम करने के लिए परमिट हासिल करना होगा। भारत सरकार अगले तीन वर्षों में बोडोलैंड के विकास के लिए 1500 करोड़ रुपए जारी करने का फैसला भारत सरकार ने लिया है। National Democratic Front of Bodoland का गठन 1986 में हुआ था। इसका उद्देश्य बोडो लोगों के लिए स्वतंत्र बोडोलैंड की स्थापना करना था और ये बहुत सारी अवैध तथा हिंसक गतिविधियों में शामिल रहा है। अगला अपडेट, नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत विनायक बनर्जी को डीलिट मानद उपाधि दी गई है। तो जब इस तरह का प्रश्न आता है तो कहाँ से इनको उपाधि मिली है, ये महत्वपूर्ण है। कलकत्ता विश्वविद्यालय ने नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत विनायक बनर्जी को डीलिट की मानद उपाधि से सम्मानित किया है। अभिजीत विनायक बनर्जी को वर्ष 2019 में वैश्विक स्तर पर गरीबी कम करने के लिए किए गए प्रयासों के लिए दो अन्य लोगों के साथ नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला अपडेट, विद्या बाल का निधन। विद्या बाल का निधन, जब कोई निधन होता है तो उस हस्ती का संबंध किस क्षेत्र से था सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये हो जाता है। तो विद्या बाल प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता, नारीवादी लेखिका और पत्रकार थीं। इन्होंने सभी हिंदी धार्मिक स्थानों में महिलाओं को प्रवेश दिलाने के लिए संघर्ष किया, जिसमें विशेषता हुए महाराष्ट्र हिंदू प्लेस ऑफ उपासना अधिनियम 1956 के तहत शनि सिंगनापुर मंदिर में महिलाओं के लिए प्रतिबंध के खिलाफ थीं। इन्होंने प्रसिद्ध कमलाकी और वलवंतित आत्मकथाएं भी लिखी हैं। अगला अपडेट, राष्ट्रीय खेलों यानी नेशनल गेम्स के 36वें संस्करण की मेजबानी। तो राष्ट्रीय खेलों के 36वें संस्करण की मेजबानी किसको सौंपी गई है? गोवा को सौंपी गई है। हाल ही में गोवा के पणजी में आयोजित होने वाले 2020 के राष्ट्रीय खेलों के शुभंकर रूबीगुला फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, जिसको कलगी बुलबुल के नाम से सामान्यतः जाना जाता है, इसका अनावरण किया गया है। कलगी बुलबुल जो है गोवा राज्य का राज्य पक्षी भी है। इन खेलों का आयोजन 20 अक्टूबर से 4 नवंबर 2020 तक प्रस्तावित है, लेकिन ये डेट बढ़ भी सकती है क्योंकि इस समय कोरोना संकट चल रहा है। निश्चित रूप से जो है बढ़नी चाहिए। अगला अपडेट देखते हैं, आर्थिक समीक्षा यानी इकोनॉमिक सर्वे जो 2019-20 का जो है जारी हुआ था, उसमें भारत में भोजन की थाली का अर्थशास्त्र नाम उसको दिया गया था। आर्थिक समीक्षा 2019-20 में भारत में भोजन की थाली अर्थशास्त्र को थॉलीनॉमिक्स से दर्शाया गया। ये जो है टर्म पहली बार जो है प्रयोग किया गया था। थॉलीनॉमिक्स है क्या? पूरे भारत में थाली के लिए आम व्यक्ति द्वारा किए जाने वाले भुगतान का ये अध्ययन है। आर्थिक समीक्षा के थॉलीनॉमिक्स में बताया गया है कि 2006-7 की तुलना में 19-20 तक शाकाहारी थाली की वहन में 29% तक सुधार हुआ है। अगला अपडेट देखते हैं, इंपॉर्टेंट है EXAM पॉइंट ऑफ व्यू से। टॉम टॉम द्वारा जारी ट्रैफिक इंडेक्स 2019 के मुताबिक विश्व का सबसे अधिक ट्रैफिक वाला शहर कौन सा है? तो ये शहर भारत का है और इसका नाम है बेंगलुरु। नेविगेशन प्रोडक्ट्स मुहैया कराने वाली कंपनी टॉम टॉम द्वारा जारी इंडेक्स 2019 की यातायात रिपोर्ट में सत्तावन देशों के 416 शहरों को शामिल किया गया था। फिलीपींस का मनीला शहर ट्रैफिक के मामले में दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे बेंगलुरु, दूसरे नंबर पर मनीला है। और यातायात के सबसे खराब पांच शहरों में भारत के चौथे स्थान और पांचवें स्थान पर क्रमशः मुंबई और पुणे शामिल हैं। कोलंबिया का बोगोटा शहर तीसरे स्थान पर है और दिल्ली जो है ट्रैफिक के मामले में आठवें स्थान पर है। टॉम टॉम एक डच बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स के निर्माता हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? एम्स्टर्डम में है।
अगला अपडेट, विदेशी क्लब के साथ अनुबंध करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर कौन है? तो इनका नाम है बाला देवी, जो कि मणिपुर से आती हैं। बाला देवी विदेशी क्लब के साथ अनुबंध करने वाली पहली महिला भारतीय फुटबॉलर बन गई हैं। वे प्रसिद्ध यूरोपीय क्लब रेंजर्स के साथ 18 महीनों के लिए जुड़ी हैं। बाला देवी भारतीय महिला फुटबॉल टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं। वे दक्षिण एशिया में सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली महिला खिलाड़ी भी हैं। तो इनके बारे में कई उपलब्धियां हैं जो किसी भी फॉर्म में पूछी जा सकती हैं। आगे चलते हैं, नगोबा जात्रा महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? तेलंगाना में। सबसे ज़रूरी आपको यही याद रखना है। तो तेलंगाना में महीने भर चलने वाले नगोबा जात्रा महोत्सव का समापन हो गया है। नगोबा जात्रा तेलंगाना के आदिलाबाद जिले के इंद्रवेल्ली मंडल के केसलापुर गांव में आयोजित किया जाने वाला एक आदिवासी त्यौहार है। यह गोंड जनजाति के मेसराम कबीले द्वारा मनाया जाता है। तो यहाँ पर यह भी ध्यान आपको याद रखना है कि ये जो है गोंड जनजाति से संबंधित है और मेसराम कबीले द्वारा मनाया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा आदिवासी त्यौहार है। मेसराम वंश से संबंधित महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और मध्य प्रदेश के आदिवासी महोत्सव में पूजा अर्चना करते हैं। अगला अपडेट, जिससे एक क्वेश्चन जो है लगभग श्योर है आपके EXAM में आना, भारत की 10 आर्द्र भूमि अब रामसर स्थलों के रूप में शामिल कर ली गई हैं। रामसर वेटलैंड्स की सूची में 10 नए वेटलैंड्स जो है भारत से शामिल कर लिए गए हैं। इसके साथ ही अब देश में कुल कितने रामसर क्षेत्र हो गए हैं? सैंतीस रामसर साइट्स हो गई हैं जो रामसर सम्मेलन के द्वारा मान्यता प्राप्त हैं। और इससे पहले I S F R यानी Indian state of forest report, जिसको हम भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट कहते हैं, इसमें जो आर्द्रभूमियों के बारे में रिपोर्ट आई थी उसमें रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया में शामिल किया गया था इनको। और रिपोर्ट के अनुसार बासठ हज़ार चार सौ छाछठ आर्द्रभूमियाँ हैं भारत में, जो कि रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया और जी डब्ल्यू का लगभग तीन दशमलव आठ तीन परसेंट हैं। रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया के अंतर्गत आर्द्रभूमि वाले शीर्ष राज्य कौन है? तो सबसे ज़्यादा आर्द्रभूमियाँ जो है गुजरात में हैं, उसके बाद जो है दूसरे नंबर पर पश्चिम बंगाल में है। भारत में अब सैंतीस रामसर स्थल हैं जो दस लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ उनतालीस हेक्टेयर में फैले हुए हैं। अब ये जो दस नई रामसर साइट शामिल हुई हैं, ये कहाँ कहाँ की हैं, ये भी महत्वपूर्ण है। तो सांडी पक्षी विहार कहाँ पर है? हरदोई उत्तर प्रदेश में। केशोपुर भिवानी कम्युनिटी रिजर्व गुरदासपुर पंजाब में है। नंदूर मधेश्वर कहाँ पर है? नासिक महाराष्ट्र में। ब्यास संरक्षण रिजर्व पंजाब में है।
समसपुर पक्षी अभ्यारण्य रायबरेली उत्तर प्रदेश में है। नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य उन्नाव उत्तर प्रदेश। समन पक्षी अभ्यारण्य मैनपुरी का, ये भी उत्तर प्रदेश का है। नांगल वन्यजीव अभ्यारण्य पंजाब का है। सरसई नावर झील इटावा की है जो कि उत्तर प्रदेश की ही है। और पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य गोंडा का जो कि उत्तर प्रदेश में है। ये सभी जो है दस नई रामसर साइट शामिल हुई हैं। अब आपसे उत्तर प्रदेश के संदर्भ में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अब उत्तर प्रदेश में कुल कितनी रामसर साइट्स हो गई हैं? सात हो गई हैं, यानी छः जो है अब बढ़ गई हैं और एक पहले से उत्तर प्रदेश में थी जिसका नाम था upper Ganga river bridge Ghat to Narero stretch. ये जो है पहले से एक थी, तो अब छः और एक मिलकर सात कुल रामसर साइट हैं जो उत्तर प्रदेश में हैं। रामसर सम्मेलन के बारे में जान लेते हैं। 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर शहर में वेटलैंड्स यानी आर्द्र भूमि को लेकर एक सम्मेलन हुआ था, जहां दुनिया भर की आर्द्र भूमि को संरक्षित सुरक्षित करने के लिए रूपरेखा तैयार कर संधि की गई थी। रामसर सम्मेलन को किसी विशेष पारिस्थितिकी तंत्र से संबंधित अकेली वैश्विक वातावरण संबंधी संधि माना जाता है। इसमें दुनिया के 170 से ज़्यादा देश भागीदार हैं और 2100 से ज़्यादा वेटलैंड्स इसकी सूची में हैं। इसकी सूची में शामिल वेटलैंड्स को ही रामसर साइट्स कहा जाता है। आर्द्र भूमि या वेटलैंड ऐसा भूभाग होता है जहां का परितंत्र का बड़ा हिस्सा स्थायी रूप से या प्रतिवर्ष किसी विशेष मौसम में जल से संतृप्त यानी सैचुरेटेड होता है या उसमें डूबा रहता है। ऐसे जलीय पौधों की बाहुल्यता रहती है और यही आर्द्र भूमियों के रूप में यानी वेटलैंड्स के रूप में परिभाषित होते हैं। अगला अपडेट देखते हैं। टेक महिंद्रा ने हैदराबाद में Google cloud centre of excellence स्थापित किया। तो टेक महिंद्रा ने हैदराबाद में Google cloud centre of excellence स्थापित किया है। इसका लक्ष्य उद्यमों को तकनीकी और सेवाओं तक पहुंच प्रदान करना है। गूगल क्लाउड पर महत्वपूर्ण कार्यभार को स्थानांतरित करना, एआई यानी artificial intelligence and data analysis का समाधान विकसित करना और कार्यस्थल उत्पादकता में सुधार में सहायता करना, ये सभी इसके प्रमुख उद्देश्य हैं। अगला अपडेट EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का आयोजन। तो सबसे ज़रूरी है इसका स्थल कहाँ पर आयोजित हुआ? नई दिल्ली में आयोजित हुआ। 29 जनवरी से लेकर 31 जनवरी 2020 के मध्य ये आयोजित हुआ। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का आयोजन प्रतिवर्ष ऊर्जा व संसाधन संस्थान, जिसको हम शॉर्ट में टेरी कहते हैं, टेरी का full form the energy and resources institute द्वारा किया जाता है। इसका आयोजन 2001 से लगातार किया जा रहा है।
इस वर्ष की जो थीम थी वो है towards 2030 making the decade count, ये इसकी थीम है और इस सम्मेलन का उद्देश्य विकासशील देशों के विभिन्न वैश्विक मुद्दों पर चर्चा करना होता है। ऊर्जा व संसाधन संस्थान टेरी की स्थापना दरबारी सेठ ने 1974 में की थी। वे टाटा केमिकल्स लिमिटेड के निर्माता थे। वर्तमान में टेरी एक विश्व स्तरीय थिंक टैंक के रूप में उभर कर आया है। ये ऊर्जा, जलवायु परिवर्तन और सतत विकास इत्यादि विषयों के संदर्भ में कार्य करता है। अगला अपडेट, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनईपी के अनुसार सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करने के मामले में भारत का प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है इस EXAM में। तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के अनुसार सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करने के मामले में भारत का जो है तेलंगाना राज्यों में प्रथम स्थान पे है। सतत विकास लक्ष्य जिसको हम एसडीजी कहते हैं, हासिल करने के मामले में तेलंगाना ने बयासी स्कोर प्राप्त किया है। उसके बाद तो आपको ये याद रखना होगा कि तेलंगाना पहले स्थान पे है, उसके बाद आंध्र और कर्नाटक जो है दोनों दूसरे स्थान पे हैं, क्योंकि आंध्र और कर्नाटका ने बहत्तर स्कोर जो है एक समान प्राप्त किया है। दिसंबर 2019 में भारत ने एसडीजी इंडिया इंडेक्स जारी किया था। भारत इस प्रकार का सूचकांक जारी करने वाला पहला देश है। इस सूचकांक को नीति आयोग द्वारा लॉन्च किया गया है। सतत विकास लक्ष्य में सत्रह वैश्विक यानी ग्लोबल गैर बाध्यकारी लक्ष्य शामिल हैं। इसमें आर्थिक विकास, सामाजिक समावेश व पर्यावरण तथा सुशासन के लक्ष्यों को शामिल किया गया है। आगे चलते हैं। आर्थिक समीक्षा यानी इकोनॉमिक सर्वे 1920 के अनुसार ट्रिलियन डॉलर में जीडीपी के संदर्भ में दुनिया की शीर्ष दस अर्थव्यवस्थाओं में भारत की अर्थव्यवस्था का स्थान क्या है? तो ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। भारत जो है दुनिया की इकोनॉमीज में पाँचवें स्थान पे है। आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2019 में भारत की अर्थव्यवस्था 2.9 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की थी। अगला अपडेट, विश्व की सबसे ज़्यादा गोल करने वाली खिलाड़ी कौन है? तो कनाडा की फुटबॉल टीम की कप्तान क्रिस्टीन सिंक्लेयर विश्व की सबसे अधिक गोल करने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। हाल ही में उन्होंने अपने करियर का एक सौ पचासीवां गोल किया और उन्होंने अमेरिका के फुटबॉलर एबी बॉम्बच के एक सौ चौरासी गोल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। इस रिकॉर्ड में महिला तथा पुरुष दोनों ही वर्ग शामिल हैं। पुरुषों की श्रेणी में ईरान के अली दाई 109 गोल के साथ शीर्ष पे हैं। तो आपको इनका नाम याद रखना है, क्रिस्टीन सिंक्लेयर।
आगे चलते हैं, केंद्रीय अप्रत्यक्ष सीमा कर शुल्क बोर्ड के नए चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। तो केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर व सीमा शुल्क बोर्ड को हम क्या कहते हैं? सीबीआईसी कहते हैं, Central Board of Indirect Taxes and Customs. तो इसके नए जो चेयरमैन हैं उनका नाम क्या है? M Ajit Kumar. M Ajit Kumar 1984 batch के भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं। वर्तमान में इसी में यानी सीबीआईसी में जो है सदस्य थे और वे प्रणव कुमार दास का स्थान ले रहे हैं। सीबीआईसी भारत में सेवा कर, जीएसटी, केंद्रीय उत्पाद शुल्क तथा नारकोटिक्स के लिए उत्तरदायी मुख्य राष्ट्रीय एजेंसी है। ये केंद्रीय वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग का एक हिस्सा है जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। अगला अपडेट, भारतीय तटरक्षक बल स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? एक फरवरी को मनाया जाता है। और भारतीय तटरक्षक बल एक सशस्त्र बल है जो भारत के क्षेत्रीय जल और विशेष आर्थिक क्षेत्र सहित भारत के क्षेत्रीय समुद्र पर अधिकार क्षेत्र के साथ भारत के समुद्री हितों की रक्षा करता है और समुद्री कानूनों को लागू कराता है। इसकी स्थापना यानी भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना कब हुई थी? 1977 में हुई थी और ये रक्षा मंत्रालय के अधीन रहकर कार्य करता है। अगला अपडेट महत्वपूर्ण है, पंकज अडवाणी ने नेशनल बिलियर्ड्स चैंपियनशिप को जीतकर अपना तैंतीसवां राष्ट्रीय खिताब जीता। तो भारत के शीर्ष खिलाड़ी, जो बिलियर्ड्स के शीर्ष खिलाड़ी हैं पंकज अडवाणी ने नेशनल बिलियर्ड चैंपियनशिप को जीतकर अपना तैंतीसवां राष्ट्रीय खिताब जीत लिया है। इन्होंने नेशनल बिलियर्ड चैंपियनशिप के फाइनल में सौरभ कोठारी को पाँच दो से हराया। अगला अपडेट, वित्त मंत्री के बजट भाषण के अनुसार 2025 तक भारत को टीबी मुक्त यानी क्षय रोग से मुक्त करने की घोषणा की गई है। तो ये लक्ष्य इस तरह के प्राय पूछे जाते हैं। 2025 तक भारत ने लक्ष्य निर्धारित किया है कि ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी का पूरी तरह से उन्मूलन करना है। भारत में टीबी के खिलाफ विशेष अभियान शुरू किया गया है। ये अभियान है टीबी हारेगा देश जीतेगा, जिसमें आपने देखा होगा कि अमिताभ बच्चन भी जो है इसमें एक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में हैं। अगला अपडेट, सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने जीता ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 का खिताब। तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन महत्वपूर्ण प्रतियोगिता है, इससे प्रश्न पहले भी आ चुके हैं। तो ये जीता है सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने। इन्होंने ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थीम को हराकर सत्रहवीं बार ग्रैंड स्लैम का खिताब जीता है। नोवाक जोकोविच ने आठवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीता है, यानी कुल सत्रह ग्रैंड स्लैम और ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें तो आठवीं बार इन्होंने ये जीता है। सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ी अभी तक कौन है? रोजर फेडरर हैं, जिन्होंने 20 ग्रैंड स्लैम जीते हैं और दूसरे स्थान पर और राफेल नडाल हैं जिन्होंने 19 जीते हैं।
नेक्स्ट अपडेट, विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया गया? 2 फरवरी को ये मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन जो है रामसर सम्मेलन हुआ था 1971 में। आर्द्रभूमि या वेटलैंड पर रामसर अभिसमय या कन्वेंशन की स्थायी समिति द्वारा अगले दो वर्षों यानी 2020 और 21 के लिए स्वीकृत की गई थीम्स कौन-कौन हैं? तो 2020 के लिए जो वर्ल्ड वेटलैंड डे की थीम है वो है जैव विविधता यानी वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी, आर्द्रभूमि और जैव विविधता। और 2021 के लिए आर्द्रभूमि और जल यानी वेटलैंड्स एंड वाटर। आगे चलते हैं, यूनाइटेड किंगडम के अलग होने के बाद अब यूरोपीय संघ में देशों की कितनी संख्या है, यानी यूरोपियन यूनियन में अब कितने देश बचे हैं? 27। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके EXAM के लिए। यूनाइटेड किंगडम सरकार ने 31 जनवरी को यूरोपीय संघ से खुद को अलग होने का ऐलान किया था, जो ब्रेग्जिट के तहत किया गया था। वहाँ पर जो है पोल कराया गया था, मतदान हुआ था। 1 दिसंबर 2020 तक यूनाइटेड किंगडम परिवर्तन अवधि में रहेगा यानी ट्रांजिशन पीरियड में रहेगा। इस दौरान यूनाइटेड किंगडम यूरोपीय संघ के नियमों का पालन करेगा। यूनाइटेड किंगडम के यूरोपीय संघ से अलग होने के अवसर पर यूनाइटेड किंगडम ने एक 50 पेंस का सिक्का जारी किया था। तो अब आपको जो महत्वपूर्ण है वो याद रखना है कि 27 कुल देश रह गए हैं यूरोपियन यूनियन में। अगला अपडेट, अजय बिसारिया कनाडा के उच्चायुक्त नियुक्त। तो अजय बिसारिया को कनाडा का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है भारत की ओर से। वे 1987 बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं। इससे पहले वे पाकिस्तान में उच्चायुक्त के रूप में यानी हाई कमिश्नर के रूप में कार्यरत थे। अगला अपडेट, मालदीव आधिकारिक रूप से फिर से राष्ट्रमंडल में यानी कॉमनवेल्थ में शामिल हो गया है। मालदीव अपने मानवाधिकार रिकॉर्ड और लोकतांत्रिक सुधार पर प्रगति के अभाव को लेकर निलंबित किया गया था और निलंबित किए जाने की चेतावनी के बाद राष्ट्रमंडल से ये स्वयं अलग हो गया था। इसके बाद पुनः इसको राष्ट्रमंडल में शामिल किया कर लिया गया है और अब कॉमनवेल्थ में कितने देश हो गए हैं ये महत्वपूर्ण है, चौवन देश जो है अब कॉमनवेल्थ में हो गए हैं इसको मिलाकर। अगला अपडेट, एकुशी पुस्तक मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया? बांग्लादेश में। बांग्लादेश में एकुशी पुस्तक मेले का आयोजन किया गया। ये प्रतिवर्ष फरवरी में भाषा आंदोलन के शहीदों को याद की याद में आयोजित किया जाता है, जिन्होंने बांग्ला को तत्कालीन पूर्वी पाकिस्तान की आधिकारिक भाषा के रूप में स्थापित करने में योगदान दिया था। इस मेले का उद्देश्य दुनिया के में बांग्लादेश की कला, संस्कृति और साहित्य को प्रचारित करना है।
नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, टिड्डियों या लोकस्ट से निपटने के लिए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा। महत्वपूर्ण है, इस समय भी जो है टिड्डियों का पूरा प्रकोप चल रहा था और ये तो फरवरी के हिसाब से बताया जा रहा है। तो किसने घोषणा की थी? पाकिस्तान ने कृषि उत्पाद के लिए देश के मुख्य क्षेत्र पंजाब प्रांत में फसलों को नष्ट करने वाली टिड्डियों से निपटने के लिए राष्ट्रीय आपात की घोषणा की थी। और भारत में भी जो है पाकिस्तान के ही बॉर्डर को पार करके टिड्डियाँ आई, उसके बाद पंजाब और पूरे भारत के लगभग हर क्षेत्र में इनका आक्रमण अब तक हो चुका है। वर्तमान में चोलिस्तान के साथ पाकिस्तान भारत सीमा पर टिड्डियों के झुंड थे और ये रेगिस्तानी शाकाहारी टिड्डे ईरान से आए थे, यानी मिडिल ईस्ट से जो है ये आते हैं और ये जो है पूरे साउथ ईस्ट एशिया को जो है प्रभावित करते हैं। आगे चलते हैं, बजट 2020 के अनुसार भारत के पांच पौराणिक स्थल पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किए जाएंगे। कौन-कौन से स्थल हैं, इनके नाम और जगह, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो ये पांच स्थान हैं। एक तो हस्तिनापुर अपने उत्तर प्रदेश का हो गया, शिवसागर असम का, धौलावीरा गुजरात में है जो कि हड़प्पा संस्कृति से संबंधित है, आदि चेलनूर ये तमिलनाडु का है और राखीगढ़ ये भी हड़प्पा संस्कृति से संबंधित है, हरियाणा का। तो इन पांच स्थलों को जो है पर्यटन स्थलों के पौराणिक पर्यटन स्थलों के रूप में स्थापित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त रांची में एक ट्राइबल म्यूजियम यानी जनजातीय म्यूजियम के निर्माण की भी घोषणा बजट में की गई थी। तो ये भी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, अबिदाली नीम चवाला को विप्रो कंपनी के सीईओ और एमडी पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो अबिदाली नीम चवाला ने विप्रो कंपनी के सीईओ और एमडी पद से इस्तीफा दे दिया। वे पिछले चार वर्षों से कंपनी के ग्रुप प्रेसिडेंट और सीईओ के रूप में कार्यरत थे। जुलाई 2019 से वे कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में कार्यरत थे। हाल ही में रिसद प्रेमजी ने अपने पिता अजीज प्रेमजी के स्थान पर विप्रो के कार्यकारी चेयरमैन का स्थान ग्रहण किया है। अगला अपडेट महत्वपूर्ण है, विश्व कैंसर दिवस यानी वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाया जाता है? चार फरवरी को मनाया जाता है। और विश्व कैंसर दिवस के अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ ने I am and I will theme के साथ जो है तीन वर्षीय अभियान शुरू किया है। तो ये थीम आपको याद रखनी होगी, I am and I will, ये थीम निर्धारित की गई अगले तीन वर्षों के लिए। अगला अपडेट, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 का महिला एकल का खिताब जो है किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 का महिला एकल का खिताब अमेरिका की सोफिया केनिन ने दो बार की ग्रैंड स्लैम चैंपियन गार्बाइन मुगुरुजा को हराकर जीत लिया है। सोफिया केनिन पिछले 12 साल में सबसे युवा ग्रैंड स्लैम चैंपियन हैं। मारिया शारापोवा ने साल 2008 में 20 साल की उम्र में ये खिताब जीता था। अगला अपडेट, किशोर कुमार सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया किसको? वहीदा रहमान को। वहीदा रहमान को मध्य प्रदेश के किशोर कुमार सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया। ये पुरस्कार पिछले साल उनको 13 अक्टूबर को दिग्गज गायक एवं अभिनेता किशोर कुमार की पुण्यतिथि पर आयोजित समारोह में दिया जाना था, किंतु खराब स्वास्थ्य होने के कारण वे इसे प्राप्त नहीं कर पाई थीं। अगला अपडेट, श्रीलंका में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है किसको? गोपाल बागले को श्रीलंका में भारत का नया हाई कमिश्नर नियुक्त किया गया है। भारतीय विदेश सेवा के उन्नीस सौ बयानवे बैच के अधिकारी गोपाल बागले श्रीलंका में तरणजीत सिंह संधू का स्थान लेंगे। तरणजीत सिंह संधू को अमेरिका में भारतीय राजदूत नियुक्त कर दिया गया। अगला अपडेट, तेजस एक्सप्रेस जो कि भारत की पहली प्राइवेट ट्रेन है, तो इस श्रृंखला में तीसरी ट्रेन भी चला दी गई है। तो देश की तीसरी प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस इंदौर और वाराणसी शहर के बीच में शुरू की गई है। आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है। पिछले कुछ महीनों में भारतीय रेलवे खानपान एवं पर्यटन निगम यानी आईआरसीटीसी ने दो मार्गों पर निजी रेलगाड़ियों का संचालन शुरू किया। ये मार्ग हैं दिल्ली लखनऊ, अहमदाबाद मुंबई और उसके बाद तीसरा हो गया आपका जो है इंदौर और वाराणसी। अगला अपडेट, कोल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन व मैनेजिंग डायरेक्टर किसको नियुक्त किया गया है? प्रमोद अग्रवाल को। प्रमोद अग्रवाल मध्य प्रदेश कैडर के 1991 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। उन्होंने ए के झा का स्थान लिया है और वे 31 जनवरी 2020 को सेवानिवृत्त हुए थे। यानी ए के झा की सेवानिवृत्ति के बाद प्रमोद अग्रवाल अब जो है कोल इंडिया के नए चेयरमैन और एमडी बन गए हैं। अगला अपडेट, आई बॉक्स नामक सेल्फ सर्विस डिलीवरी की शुरुआत किसने की है? आईसीआईसीआई बैंक ने आई बॉक्स नामक एक सेल्फ सर्विस डिलीवरी सुविधा की शुरुआत की है। इस सुविधा का उपयोग करके बैंक के ग्राहक debit card, credit card, cheque प्राप्त कर सकेंगे और बैंक के प्रा-, प्रांगण के बाहर आई बॉक्स टर्मिनल की स्थापना की जाएगी। इसका उपयोग कार्यालय बंद होने के बाद भी किया जा सकेगा। ग्राहक अपने पैकेज को अपनी पसंद के समय छुट्टी के दिन भी ले सकेंगे। इससे पहले आईसीआईसीआई बैंक ने एटीएम से कार्डलेस विड्रॉल यानी कार्डलेस कैश निकासी की सुविधा भी शुरू की थी और ये सुविधा सभी आईसीआईसीआई एटीएम पर उपलब्ध है। आईसीआईसीआई यानी Industrial Credit and Investment Corporation of India bank Bharat की एक बहुराष्ट्रीय बैंक है। इसकी स्थापना 1955 में की थी, की गई थी और इसका मुख्यालय जो है मुंबई में स्थित है। अगला अपडेट, बजट 2020 के अनुसार 24,000 किलोमीटर ट्रेन रूट को इलेक्ट्रॉनिक बनाए जाने की घोषणा की गई है। तो बजट 2020 के अनुसार 24,000 किलोमीटर ट्रेन रूट को इलेक्ट्रॉनिक बनाया जाएगा, तेजस ट्रेनों की संख्या में वृद्धि की जाएगी और जितने भी जल विकास मार्ग हैं इनको बढ़ाया जाएगा। इस मार्ग को असम तक बढ़ाने की योजना है। ट्रांसपोर्ट में 1.70 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। अगला अपडेट, तौफ मोहम्मद तौफीक अल्लावी, ये कौन है? इराक के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति बरहम सालिह के द्वारा की गई है। इसके पहले नवंबर में बड़े स्तर पर सरकारी विरोधी प्रदर्शनों के कारण आदेल अब्दुल मेहदी ने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया गया है और इसी के बाद जो है मोहम्मद तौफीक अल्लावी जो है इराक के नए प्रधानमंत्री बने हैं। इराक पश्चिम एशिया में स्थित एक देश है। इराक की राजधानी बगदाद में स्थित है और इसकी मुद्रा जो है इराकी दीनार है। अगला अपडेट, वर्ष 2040 तक निम्न तथा मध्यम आय वर्गीय देशों में कैंसर के मामलों में प्रतिशत वृद्धि कितनी होगी, ये एक रिपोर्ट में बताया गया है। तो डब्ल्यू एच ओ या विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2040 तक निम्न तथा मध्यम आय वर्गीय देशों में कैंसर के मामलों में इक्यासी फीसदी की वृद्धि हो सकती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 4 फरवरी को, जब विश्व कैंसर दिवस होता है, उसी दिन एक रिपोर्ट जारी की जिसमें वैश्विक स्तर पर कैंसर के मामलों में 60% वृद्धि के आसार हैं, ये बताया। इस रिपोर्ट के अनुसार अगले दशक में कैंसर से 7 मिलियन लोगों की जान बचाने के लिए 25 अरब डॉलर के निवेश की आवश्यकता पड़ेगी। कैंसर के कारण होने वाली 25% मौतों में केवल तंबाकू है। इसीलिए बार बार आग्रह किया जाता है कि तंबाकू का सेवन जो है बहुत ही खतरनाक है। जो लोग भी इसको करते हैं उनको जल्दी से जल्दी जो है इसको छोड़ देना चाहिए। अगला update, sophisticated analytic technical help institute, जिसका नाम है साथी। तो साथी है क्या? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने sophisticated analytical and technique help institute Saathi नामक एक योजना लॉन्च की है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने प्रतिवर्ष 5 साथी केंद्रों की स्थापना की योजना बनाई है। इस प्रकार के संस्थान आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी दिल्ली, बीएचयू में मौजूद हैं। इनका निर्माण 375 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है। यह साथी केंद्र चौबीस इंटू सात यानी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन और पूरे साल भर कार्य करेंगे। अगला अपडेट, भारत की पैरा ओलंपिक समिति का अध्यक्ष किसको चुना गया है? दीपा मलिक को। दीपा मलिक को भारत की पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्ति दी गई है। रियो में जो पैरालंपिक गेम्स हुए थे उसमें गोला फेंक में दीपा मलिक ने सिल्वर मेडल जीता था और वे पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला खिलाड़ी भी हैं।
अगला अपडेट, कला महोत्सव जिसका नाम है काला घोड़ा, इसका इक्कीसवां संस्करण आयोजित हुआ। कहाँ पर आयोजित हुआ? मुंबई में, और मुंबई में ही हर साल ये आयोजित होता है। ये मुंबई में आयोजित होने वाला एक सुप्रसिद्ध वार्षिक कला महोत्सव, इसकी शुरुआत 30 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुई थी। अगला अपडेट, बैंकर मैगजीन द्वारा central bank of the year Asia Pacific 2020 का खिताब दिया गया। किसको? शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास कौन है? आप जानते हैं, आरबीआई के गवर्नर हैं। इनको द बैंकर मैगजीन के द्वारा central bank of the Asia year Asia Pacific 2020 चुना गया है। Global central banker of the year award national bank of Serbia के जोर्गोवंका तबाकोवी को प्रदान किया गया। ये पुरस्कार उन बैंकर्स को प्रदान किया जाता है जो आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। शक्तिकांत दास ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी संकट तथा भारतीय बैंकों के एनपीए जैसे कई पहलुओं पर बहुत ही सराहनीय कार्य किया है। शक्तिकांत दास वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। अगला अपडेट देखते हैं, अद्दू पर्यटन जोन की स्थापना के लिए पांच समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए। किनके किनके मध्य? भारत और मालदीव के मध्य। महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा। भारत और मालदीव ने अद्दू प्रायद्वीप के पांच द्वीपों में अद्दू पर्यटन जोन की स्थापना के लिए पांच समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। इस कार्य के लिए 2.49 मिलियन डॉलर व्यय किया जाएगा। इससे स्थानीय रोजगार सृजन होगा तथा अद्दू में इको टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा। अद्दू पर्यटन के इसलिए महत्वपूर्ण स्थल है क्योंकि यह दक्षिण एशिया का सबसे दक्षिणी बिंदु है। EXAM पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि दक्षिण एशिया का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? अद्दू। अद्दू जो है एक प्रायद्वीप है। मालदीव आने वाले लोगों में भारतीय नागरिक दुनिया भर में दूसरे स्थान पर हैं। अगला अपडेट देखते हैं, किलों में शराब पीने पर प्रतिबंध। जितने भी ऐतिहासिक किले हैं उनमें शराब पीने पर प्रतिबंध लगाया गया है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र सरकार ने ऐतिहासिक स्मारकों का महत्व बनाए रखने के लिए किलों में शराब पीने पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है। महाराष्ट्र में लगभग एक तीन सौ पचास किलो हैं। प्रस्ताव के अनुसार पहली बार नियमों का उल्लंघन करने वालों को महाराष्ट्र शराब प्रतिबंध अधिनियम 1949 के तहत दस हजार रुपये का जुर्माना और छः माह का कारावास की सजा दी जाएगी और दूसरी बार जो है दस हजार रुपये का जुर्माना और एक साल की कैद हो जाएगी। अगला अपडेट, जसवंत सिंह कंवल का निधन। जसवंत सिंह कंवल जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे क्या हैं? एक प्रसिद्ध लेखक हैं। आपने जरूर इनका नाम सुना होगा। जसवंत सिंह कंवल प्रसिद्ध पंजाबी लेखक थे। उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें उनकी पुस्तक पाखी, जिसका अनुवाद था हाथ का पंखा, के लिए साहित्य अकादमी फेलोशिप दी गई थी। 1998 में उनके उपन्यास तौसाली दी हांसो के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो किसी भी रूप में प्रश्न पूछा जा सकता है, उनकी रचना पूछी जा सकती है, ये भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं। राष्ट्रीय बागवानी मेला 2020 कहाँ पर आयोजित हुआ? बेंगलुरु के आईसीएआर भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान में चार दिवसीय राष्ट्रीय बागवानी मेला 2020 आयोजित हुआ। इस मेले में लगभग पचास हजार किसानों ने भाग लिया और खेतु खेती को एक उद्यम बनाना इस मेले की थीम थी या विषय था। तो दोस्तों, इस तरह से आज के इस सेगमेंट में हमने महत्वपूर्ण Current Affairs को जीएस और जीके से लिंक करके पढ़ा। ये ये सीरीज जारी रहेगी और निश्चित रूप से अगर आप इसको दो बार रिवाइज करके और देखते हैं तो आपको किसी भी किताब को हाथ लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी Current Affairs के लिए। एक जनवरी से जो मैंने करंट पढ़ाया है उसको इसी तरह से लगातार रिवाइज़ करते रहिए और मैं पूरा आपके EXAM तक का Current Affairs जो है रिवाइज़ कराऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।